कॉंस्टिपेशन की समस्या काफी खराब होती है अगर सुभाय प्रिशर के बाद इंसान का पेट अच्छे से साफ हो जाता है तो उसका पूरा दिन ठीक जाता है वहीं अगर पेट ठीक नहीं तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता ऐसे में जरा उस शक्स के बारे में सूचिये जिसने अपनी जिंदगी में 13 साल बिना पॉटी के गुझारे हो इस शक्स की हरत मौत से भी बद्तर हो कई थी जरा सी कॉंस्टिपेशन की समस्या में इंसान को ब्लोटिंग की समस्या हो जाती है इस शक्स का पेट तो बुरी तरह से फूल गया था मेडिकल हिस्टरी में ये केस काफी मशूर है पैंसिलवेनिया के फिलाडेलफिया में बने मटर म्यूजियम में एक शक्स की अंतड़ियां रखी गई है इस शक्स ने अपनी बिमारी के वज़ा से पूरे 13 साल पॉट्टी नहीं कि थी इस वज़ा से उसकी मौत हुई मौत के बाद डॉक्टर्स ने उसके पेट का जो हाल देखा वो बहुत खौफनाख था इस शक्स की उम्र मात 39 साल थी इस इंसान के पेट से डॉक्टरस ने करीब तीन बाल्टी पॉट्टी निकाली थी और इसके बाद उसकी अंतड़ियां जो काफी बड़ी हो गई थी उन्हें निकालकर म्यूजियम में डिस्पले पर लगा दिया गया था इस आदमी के नाम का खुलासा नहीं किया गया लेकिन उसकी बिमारी के वज़े से उसे बलून मैन या हुमन विंड बैक कहा जाता था उसकी हाइट साड़े पांच फिट थी इतने सालों तक पॉटी ना करने की वज़े से उसका पेट काफी बुरी तरह से फूल गया था इस कमी को उसने इस सरकस में लोगों का मनुरजन करने के लिए इस्तमाल किया डॉक्टर्स ने जाश की तो पाया कि इस आदमी को हिर्श प्रंग नाम की विमारी थी जिसके वज़ा से उसकी अंतड़ियों से पॉटी बाहर नहीं आ पाती थी पूरे तेरा साल इस आदमी ने पॉटी नहीं की इतने लंबे समय तक गंदगी उसकी बाड़ी में जमा होती रही जो काफी जहरेली हो गई थी इस वज़ा से जब इस आदमी की मौत हुई तो डॉक्टर्स उसके पेट के अंदर का हाल दिखना चाहते थे उन्होंने जब उसके पेट को फाड़ा तो अंदर से करीब तीन बाल्टी पॉटी निकली उससे साफ कर उसकी अंतनियों की भी सफाई की गई उसकी अंतनिया 25 फीट लंबी थी और पॉटी जमने से 8 फीट मोटी हो गई थी अगर आपको भी हर दिन पॉटी नहीं होती तो कोई बात नहीं अगर हफते में 3-4 बार भी पेट की सफाई हो रही है तो ये नौर्मल है इससे ज़ादा देर होने पर गंदगी जहरेली हो जाती है अगर नवजात बच्चा जन्मे के 24 घंटे तक पॉटी ना करे तो उसे कोई बिमारी है UK के एक मामले में सामने आया था जहां 16 साल की लड़की दो महीने पॉटी नहीं गई थी और इसके बाद हाट अटेक से उसकी मौत हो गई थी तो ये तस्वीरे और ये खबर आपको कैसी लगी कॉमेंट बॉक्स में अपनी बात रखिए और ऐसी और जानकारियों के लिए आप सबस्क्राइब करें दे नियूस बुक